सब्सक्राइब करें shravan lecturer चैनल को और बेल आइकन दबाएं सबसे पहले वीडियो देखने के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। दोस्तों आज हम लोग सीखने वाले हैं मानव मस्तिष्क के बारे में, जो आपके नियंत्रण एवं समन्वय पाठ में ये टॉपिक दिया हुआ है और आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये समझिए कि आप लोगों के लिए दीर्घ उत्तरीय के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और दीर्घ उत्तरीय में आप लोगों को लगभग दो से तीन पेज लिखना पड़ता है। तो आज मैं आप लोगों को बहुत ही अच्छी तरह से बताऊंगा। मानव मस्तिष्क के बारे में पहले हम देखेंगे, जो इनके बारे में होता है, इनका आयतन कितना होता है, ये कैसे होता है, ठीक है। फिर हम इनके तीन भाग, जो मानव मस्तिष्क के तीन भाग होते हैं, उनके बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है। तीन भाग जो होते हैं, ठीक है, जैसे आपका परामस्तिष्क, ठीक है, फिर अनुमस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क, तो तीन भाग होते हैं, तो उन सभी के बारे में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखते रहना, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप लोग देख लीजिए, यहाँ लिखा हुआ है मानव मस्तिष्क, मानव मस्तिष्क, और हम लोग देखने वाले हैं पहले तीन भाग नहीं, पहले हम लोग देखेंगे मानव मस्तिष्क के बारे में, फिर हम लोग इसके एक एक भागों को देखेंगे। देखिए भाई, वीडियो लॉन्ग हो सकता है क्योंकि दीर्घ उत्तरीय में आप लोगों को बहुत ही लंबा लिखना पड़ता है। तो पहले आप लोग देखिए मानव मस्तिष्क के बारे में। देखिए, मा जो मनुष्य होता है, मनुष्य में मस्तिष्क अत्यंत विकसित अति कोमल होता है। मनुष्य में जो होता है मस्तिष्क जो है अत्यंत विकसित होता है, बहुत ही ज़्यादा विकसित होता है, सोचने के लिए सहायक होता है, कोई भी कार्य करने के लिए अभी आप लोगों को पता चलेगा, सोचने के लिए हृदय, जो हृदय होता है, हृदय की गति करने के लिए, सांस लेने के लिए, प्यार, घृणा, विषाद, दुख, ये सब मस्तिष्क में ही होता है, ठीक है। तो अभी आप समझेंगे। इसका आयतन बारह सौ सीसी से पंद्रह सौ सीसी होता है। कितना होता है? बारह सौ सीसी से पंद्रह सौ, ये डबल सी है, ठीक है, होता है। यह मस्तिष्क कोश में सुरक्षित रहता है। कहाँ सुरक्षित रहता है? मस्तिष्क कोश में। अब आप लोगों से बहुविकल्पीय में पूछा जा सकता है कि मानव मस्तिष्क कहाँ सुरक्षित रहता है, तो आप लोग बता दीजिएगा मस्तिष्क कोश में, ठीक है। अब देखिए, मस्तिष्क के चारों ओर झिल्लियों का दोहरा आवरण होता है सुरक्षा के लिए। देखिए, जैसे सुरक्षा के लिए मस्तिष्क के चारों ओर, अभी मैं आप लोगों को चित्र से भी समझाऊंगा, मस्तिष्क के चारों ओर जो दोहरे झिल्लियों का आवरण होता है कि इन पे कोई अटैक ना कर पाए, ठीक है। तो इतना आप लोग मनुष्य के मस्तिष्क के बारे में लिखिए। फिर मस्तिष्क के तीन भाग होते हैं। अब इसके बाद मैं आप लोगों को चित्र में दिखाऊंगा। पहला अग्र मस्तिष्क, या आप लोग इसे कह सकते हैं परामस्तिष्क, दूसरा अनुमस्तिष्क और तीसरा पश्च मस्तिष्क। तो ये तीन भाग होते हैं, याद कर लीजिए, अग्र मस्तिष्क एंड अनुमस्तिष्क एंड पश्च मस्तिष्क, ठीक है। अब मैं आप लोगों को चित्र में दिखा दूं।
तो दोस्तों ये आप लोग देख सकते हैं मानव मस्तिष्क का चित्र, ठीक है, मानव मस्तिष्क का, ठीक है। अब मैं आप लोगों को बता दूं ये मानव मस्तिष्क का चित्र है। ये जो है ये देखिए कुछ ये गुदगुदा द्वार का जो गुदु मतलब ऐसे देखिए निशान बने हुए हैं, इससे मैंने बनाना भी बता दिया है, ठीक है। तो यहाँ आप देखिए ये है परामस्तिष्क। देखिए मैंने बताया भी, आप लोग जब पढ़ेंगे सबसे मतलब बड़ा भाग होता है ये, मस्तिष्क का लगभग नौ बटा दस भाग ले लेता है, ठीक है। तो ये है परामस्तिष्क जो ये चारों ओर ये देखिए ये सब, ठीक है। एंड यहाँ देखिए अग्र मस्तिष्क की ये देखिए ये है पीनियल ग्रंथि, ये ये क्या है, पीनियल ग्रंथि, ठीक है। और ये जो है पीयूष ग्रंथि है, ये नाम सुना होगा मास्टर ग्रंथि या पीयूष ग्रंथि के बारे में। और यह है मेडुला ऑब्लिगेटा, यानी कि मेडुला ऑब्लिगेटा को आप क्या कह सकते हैं, मस्तिष्क का पुच्छ यानी कि पश्च मस्तिष्क, ये है, ठीक है, पश्च मस्तिष्क। क्या है मेडुला ऑब्लिगेटा। ये है सेरिब्रम, लिखा नहीं है लेकिन समझ लीजिए सेरिब्रम है, ठीक है। एंड ये देखिए मस्तिष्क के तीसरे भाग का स्तंभ है और दूसरे भाग का ये है, देखिए हाइपोथैलेमस यहाँ है, यहाँ, ठीक है, ये देखिए। एंड ये, ये देखिए थैलेमस है, ये थैलेमस ये सफ़ेद है। एंड ये है पीनियल, ये दो हैं अग्र मस्तिष्क के मतलब अंतर्गत आते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं, अब हमारा पहला भाग आता है अग्र मस्तिष्क। बहुत ही अच्छे से समझाऊंगा क्योंकि ये केवल लिखा हुआ है, अभी आप लोगों के दिमाग में बैठ जाएगा, ठीक है। चित्र देख ध्यान में रखना, बगल में बुक रख लेना, बुक में चित्र बना हुआ है और मैंने बनवा भी दिया है, ठीक है, उसे जाके देख लीजिएगा। यह मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है, ठीक है। मस्तिष्क मैंने अभी दिखाया और मैंने बताया भी कि जो मस्तिष्क होता है, ये जो होता है ये मस्तिष्क, अगर मस्तिष्क मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है। ये क्या होता है, सबसे बड़ा भाग होता है। यह संपूर्ण मस्तिष्क का नौ बटा दस भाग होता है। तो अभी मैंने दिखाया है, ये बहुत ही ज़्यादा स्थानों को मतलब ग्रहण करता है और ये मस्तिष्क का नौ बटा दस भाग मतलब लगभग में रहता है, ठीक है, समझ गए। ये श्वेत पदार्थ तथा धूसर पदार्थ से बना होता है। ये श्वेत पदार्थ देखिए आप लोग जब मस्तिष्क के देखेंगे तो थोड़ा पीले टाइप का है, तो ये श्वेत पदार्थ तथा धूसर पदार्थ से बना हुआ है, ठीक है। किस दो चीज से बना हुआ है, नंबर एक श्वेत पदार्थ, दो चीजें से, नंबर एक श्वेत पदार्थ, नंबर दो धूसर पदार्थ, ठीक है। ध्यान से समझिए बस, देखिए टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे देखते हैं, ये इतना समझ में आया, यह मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है, यह मस्तिष्क का संपूर्ण नौ बटा दस भाग होता है और ये श्वेत पदार्थ तथा धूसर पदार्थ से बने होते हैं।
अब देखिए परामस्तिष्क गोलार्ध के अत्यधिक महत्वपूर्ण भाग धूसर द्रव्य में ही स्थित होता है। जो परामस्तिष्क गोलार्ध होते हैं अत्यधिक महत्वपूर्ण भाग होता है, इसलिए धूसर द्रव्य में स्थित होते हैं, जिससे बनते हैं धूसर पदार्थ, तो ये धूसर द्रव्य में स्थित होते हैं, ठीक है। अब यहाँ आप लोग समझिए इतने ये क्या है, जैसे स्मृति केंद्र, सोचने विचारने का केंद्र आदि। स्मृति केंद्र तथा सोचने विचारने का केंद्र इसी मस्तिष्क में होता है। अग्र मस्तिष्क जो आप लोग सोचते हैं काश में ये हो जाता, काश में वो, तो ये सब इसी में होता है, स्मृति केंद्र और सोचने विचारने का केंद्र। अब देखिए हृदय की गति, आपकी हृदय जो है देखते हैं कम गति करती है, ठीक है। एंड भोजन ग्रहण करना, आप भोजन खाते हैं आपको एनर्जी मिलती है, ठीक है, पाचन होता है, ठीक है। तो एनर्जी, सांस लेना, आप सांस लेते हैं, ऑक्सीजन को ग्रहण करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं। घृणा, प्रेम, जो घृणा होता है और प्रेम होता है, ठीक है। हर्ष विषाद, हर्ष विषाद, दुख, जब कोई चीज़ अपने मतलब नष्ट हो जाती है तो दुख होता है, भय, ठीक है, आदि का केंद्र होता है। इतनी चीज़ों का ये केंद्र होता है। भोजन ग्रहण करना, सांस लेना, घृणा, प्रेम, हर्ष, विषाद, दुख, भय, ठीक है, ये इतने चीज़ों का केंद्र होता है। याद कर लीजिए थोड़ा सा, स्मृति केंद्र, सोचने विचारने का केंद्र, हृदय की गति, भोजन ग्रहण करना, जो हम लोग भोजन खाते हैं, रट रट जाएगा अगर आप लोग ध्यान से देखेंगे। सांस लेना, घृणा, हर्ष, विषाद, दुख, भय आदि का केंद्र है, ठीक है। तो आप लोग इसे एक बार गिन लीजिएगा, फिर याद कर लीजिएगा कितने चीज़ों का केंद्र होता है। अभी तो हमारा और भी मस्तिष्क है, तो इतना आ गया। पहले आप लोगों ने क्या पढ़ा, मस्तिष्क क्या होते हैं, लास्ट में भी क्वेश्चन भी पुटअप होंगे, कमेंट बॉक्स में देना है उत्तर। तो पहले आप लोगों ने पढ़ा मस्तिष्क क्या होते हैं, फिर आप लोगों ने पढ़ा मस्तिष्क के तीन भाग होते हैं, अग्र मस्तिष्क, अनुमस्तिष्क, पश्च मस्तिष्क। तो आप लोग ये भी समझें अग्र मस्तिष्क क्या होता है, सबसे बड़ा मस्तिष्क होता है, मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है, ठीक है। इतना समझ में आया, इसे नोट करते रहना, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने बहुत ही अच्छे से शॉर्ट में लिखा दिया है। आगे देखते हैं कि अनुमस्तिष्क, दूसरा भाग मस्तिष्क का क्या है, अनुमस्तिष्क। यह मस्तिष्क के पिछले भाग में नीचे की ओर उपस्थित होता है, ठीक है, दिखा देता हूं, ये जो होता है, आइए दिखाता हूं, ठीक है। आगे देखते हैं, आप लोगों ने समझ लिया होगा कि यह मस्तिष्क के पिछले भाग के नीचे की ओर उपस्थित होता है, ठीक है, मस्तिष्क के नीचे की ओर। एंड यह परामस्तिष्क, जो मैंने अभी पढ़ाया, परामस्तिष्क या जो आपका अग्र मस्तिष्क है, ठीक है, से छोटा होता है। ये जो होता है उससे छोटा होता है। कूदना, दौड़ना, चलना अनुमस्तिष्क द्वारा नियंत्रित होता है। कूदना, जो आप खेलते हैं, कूदते हैं, दौड़ते हैं, चलते हैं, ये सब अनुमस्तिष्क द्वारा नियंत्रित होता है। किसके द्वारा? अनुमस्तिष्क के द्वारा, ठीक है।
समझ में आया? अब यहाँ एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपके मतलब छोटे क्वेश्चन में आते हैं, लघु सॉरी दीर्घ सॉरी अति लघु उत्तरीय या बहुविकल्पीय, कि शरीर का संतुलन किस मस्तिष्क द्वारा नियंत्रित होता है। तो आपको बताना है अनुमस्तिष्क द्वारा। ये क्वेश्चन आपको मिलेगा अगर आप लोग पढ़ेंगे तो इस पार्ट को। इसी से शरीर का संतुलन बना रहता है, हमारे जो शरीर का संतुलन है अच्छे से इसी मस्तिष्क के द्वारा बना रहता है। किसके? अनुमस्तिष्क के द्वारा, ठीक है, समझ में आया। और ये आप लोग समझ लीजिए जो हमारा अग्र मस्तिष्क है इसे हम लोग परामस्तिष्क भी कहते हैं, परामस्तिष्क, ठीक है, इतना समझ में आया। अब हमारा एक लास्ट मस्तिष्क बचा हुआ है, वो कौन सा है? पश्च मस्तिष्क, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है, देख लीजिए पश्च मस्तिष्क। तीसरा मस्तिष्क हमारा क्या है? पश्च मस्तिष्क। ये बहुत ही ज़्यादा सरल है और बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। यह अनुमस्तिष्क के सामने स्थित होता है। यह जो होता है अनुमस्तिष्क के सामने स्थित होता है। किसके सामने? अनुमस्तिष्क के सामने स्थित होता है, ठीक है, अनुमस्तिष्क के सामने स्थित होता है तथा मस्तिष्क का सबसे पिछला भाग होता है। जो मस्तिष्क होता है उसका सबसे पिछला भाग होता है। ये देखिए, ये ये देखिए मस्तिष्क जो है मेडुला ऑब्लिगेटा या पश्च मस्तिष्क, ठीक है, ये देखिए सबसे नीचे का भाग है, सबसे पिछला भाग है, ठीक है। आगे देखते हैं, ठीक है, मस्तिष्क का सबसे पिछला भाग है और यह बेलनाकार होता है। यह जो होता है बेलना, बेलन के आकार का होता है, बेलनाकार होता है, ठीक है, बेलनाकार। यह श्वसन तंत्र, हृदय व परिसंचरण तंत्र का केंद्र होता है। जो हम सांस लेते हैं, श्वसन तंत्र, हृदय, जो हृदय हमारी गति करती है, जैसे हृदय, हृदय, ठीक है, और वह परिसंचरण तंत्र या परिसंचरण तंत्र का केंद्र होता है, ठीक है। अब आप लोगों से कुछ वैसे क्वेश्चन मैं आप लोगों से पुटअप कर लेता हूँ। क्वेश्चन नंबर एक, बहुत छोटा सा क्वेश्चन है कि मस्तिष्क किसमें सुरक्षित रहता है? मस्तिष्क जो है किसमें सुरक्षित रखा रहता है? ये हमारा नंबर क्वेश्चन एक है, मस्तिष्क किसमें सुरक्षित रखा रहता है। क्वेश्चन नंबर दो जो कि आप लोगों के बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, किस मस्तिष्क के द्वारा हमारा संतुलन बना रहता है? कौन से मस्तिष्क से तीन भाग होते हैं, तो उन तीनों में से कौन से मस्तिष्क के भाग द्वारा हमारा संतुलन शरीर का बना रहता है? नंबर थ्री जो कि आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, मानव मस्तिष्क का आयतन कितना होता है? ठीक है, मानव मस्तिष्क का जो आयतन होता है कितना सीसी होता है, कितना सीसी के ले से लेकर कितना सीसी तक होता है, ठीक है। तो कमेंट बॉक्स में इन सारे उत्तरों का बताने का प्रयास जरूर करना। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाना, ठीक है। नोट करना चाहते हो तो नोट कर लीजिए, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये है मस्तिष्क, ठीक है, और आप लोग वीडियो पीछे करके नहीं समझ पाए हो तो समझ लीजिए, ठीक है।
और ये हमारा अग्र मस्तिष्क है या परामस्तिष्क, एंड ये हमारा अनुमस्तिष्क है, ठीक है, नोट करते रहना। और हमारा ये जो है ये है पश्च मस्तिष्क, ठीक है। तो दोस्तों I hope कि आप लोगों को ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी, क्योंकि इंपॉर्टेंट्स हैं। और आप लोग अगर अदर वीडियोज़ को साइंस के नहीं देखे हों तो जाके प्लेलिस्ट सभी पार्ट का बन चुका है, देखिए और अच्छे से तैयारी कीजिए, ठीक है। तो दोस्तों आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हों तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए, बस यही मेरी लास्ट आशा है। तो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।